नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा टेक्टर लोन के बारे में आप सब जानते हैं कि हमारे सारे किसान भाई टेक्टर यूज़ करते हैं खेती के लिए क्योंकि आज कल जो ट्रेडिशनल खेती होती थी बैलों के दोआरा वो खतम हो चुकी है लोग लोग 99% लोग टेक्टर ही उसकर थे हैं तो टेक्टर आजकी डेट में हमारी के धी का एक इंट्रीकल पार्ट है कि बिना टेक्टर के खेती करने के लिए आजका डेट में तो उस पर भी bank finance कर देती है, अब जो minimum eligibility है न, वो 21 साल की उमर होनी चाहिए, किसी भी किसान भाई को अगर टेक्टर लेना है तो land holding required होती है, मतलब उसके नाम से कोई न कोई जमीन हो, और income prove अगर हो तो बहुत अच्छी बात है नहीं, तो तहसीलदार से एक certificate भी जारी हो जात है, land holding इसलिए required जरूरी है, यह land holding है एक तरीके से एक बहुत important eligibility है, जो कि अगर आप टेक्टर लोन लेना चाहते हैं तो, क्योंकि टेक्टर लोन जनरली agriculture के purpose से ही दिया जाता है, क्योंकि agriculture loan में आता है, तो इसमें किसी तरह की जो bank की eligibility रेती है, कि उनको priority sector की loan करने है, इस वजए से भी यह requirement ज़्यादा जरूरी हो जाता है, टेक्टर लोन पर जो interest rate है, वो 10% से 25% है, इसके अंदर में बढ़ा वो है, अगर यादि आप किसी public sector bank, state bank, अप इंडिया bank को बढ़ा से लेते हैं, तो आपको टेक्टर लोन पर interest rate करीब 10% की करीब पढ़ती है, लेकिन अगर आप private bank को से लेते हैं, तो यही interest rate आपको 15-20% पढ़ती है, और अगर आप किसी NBFCs वज़रा से लेते हैं, तो वो आपको 20 से उपर ही चार्ज करते हैं, तो मेरी आपसे यही request है, अगर आपको choose करना हो, तो पहले public sector bankों में जाए, मैं मानता हूँ, तोड़ा मुश्किल होता है वहाँ से loan लेना, लेकिन आपको interest बच जाएगा, margin 15%, 10%, 15%, 20% इस तरहे रखा जाता है, average margin 15% होता है, margin का मतलब यह हो गया, कि अगर आप टेक्टर 5 लाग का खरीद रहे हैं, तो उसमें 15% पैसा आपका होना चाहिए, और बाखी का पैसा bank finance कर सकता है, इसक के चलिए आप harvester, 20 लाग का harvester खरीद रहे हैं, जिसकी cost है, तो अगर उसमें 15% margin कर दूँ, तो bank उसमें 17 लाग तक का finance कर देगी, लेकिन 3 लाग रुपे आपको अपने end पर arrange करने पड़ेंगे, अपना खुद का fund लगाना होगा, margin का मतलब यह हो गया, दूसरा अब primary security की बात करते हैं, जब आप कोई टेक्टर लेते हैं, तो उस पर bank अपना hypothecation करके रखता है, same हैसे जैसे card अब लेते हैं, तो RC पर hypothecation होता है, बैसे ही तब टेक्टर लेंगे, तो टेक्टर की RC पर भी आपका bank का hypothecation होगा, hypothecation का यह मतलब होगा है, कि आप bank उस टेक्टर को बेच नहीं सकते, तब तक आपका loan नहीं चुकता हो जाता है, अब दूसरा collateral की बात करी जाए, अगर आप 1,60,000 से कम का loan लेते हैं, तो किसी तरह की कोई collateral या security आपको नहीं देनी, लेकिन अगर आप 1,60,000 से ज़्यादा का loan लेते हैं bank से, तो आपको जो आपकी जो agriculture land है, उस पर pledge रखना पड़ेगा bank के पास, या पिर आपको gold रखना पड़ेगा, कोई ना कोई आपको security रखनी पड़ेगी, security के form में आप third party का भी कोई asset रख सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि खुद का ही कोई चीज हो, nature of facility, term loan की तरह दिया जाता है, मतलब आपको हर महीने equitable monthly installment payment करनी होती है, हर महीने की कोई ना कोई किस्ट आपकी बन जाती है, वो आपको payment करना होता है, तो उस तरीके से यह आपका चलता है nature of facility में, loan amount की बात करें, तो generally bank कम से कम एक लाग का loan देते हैं, और maximum loan की कोई limit नहीं है, क्योंकि जो tractor loan है, उसके अंदर harvester, या combine harvester, ये सारी चीज़ें भी कबर हो जाती है, तो कोई scope नहीं है कि, scope बहुत है कि कितना higher price उसका जा सकता है, time period, maximum bank 5 साल तक के लिए allow करते हैं, कुछ-कुछ cases में bank 1-2 साल बढ़ावी देते हैं, अलग क्योंकि, हर bank की अपनी अलग-अलग policy है, लेकिन on average आप देखोगे, तो 5 साल का 10 आपको maximum मिल सकता है, loan repayment के लिए, अब बात करते हैं, civil score, civil score आपको बाक भी में अच्छा होना चाहिए, अगर मान के चलिए, आपका civil score अच्छा नहीं है, आपने कोई पुराना case ही से default कर रखा है, तो public sector bank तो आपको loan देगा नहीं, private sector bank वाले भी बड़ी मुश्किल से देंगे, और आपको NBFC में जाना पड़ेगा, NBFC में जाने का मतलब है, पचीस से 50% के बीच में interest rate लेना, यानि कि बोल सिप लूटने के लिए ही बैटे हुए हैं, तो अपने civil बिल्कुल सही रखिएगा, कई सारे bank आपको बोलते हैं क आप co-applicant और guarantor को compulsory रखिए, मतलब आपको अपने जो loan आप लोग है, उसमें co-applicant या तो compulsory रखना पड़ेगा या guarantor, बिना उसके वो देते नहीं है, co-applicant भी वो आपके किसी blood relatives को ही बनाएंगे, जैसे आपके पत्नी को, या फिर mother को, या फादर को, अब बात करते है कि processing fees, देखिए, अगर आप public sector bank और से ले रहे हो, तो processing fees आपको 0.5% या 1% तक ही पड़ेगी, public, private sector bank और से ले रहे हो, तो 2-3% के बीच में processing fees लेंगे, और यही चीज़ अगर आप NBFC से ले रहे हो, तो आपको 5% तक की processing fees वो लोग charge कर लेंगे, अब बात करते हैं, मैंन पुंट है 13-20% है, loan amount जितना आप चाहिए, loan tenure वही 5 साल, state bank of India मैंने कहा था public sector bank है, इसकी interest rate 9-10, 10-10% के बीच में है, कई बार यह कुछ-कुछ ऐसी schemes है, इसकी जिसके बीच में यह 100% एक्टर का finance कर सकते हैं, 5 साल के time period मिलता है, HDFC private sector bank है, जिसके rate of interest 12-57 से लेके 23% तक जात 12-84 महीने का इनका time period है, पूना वाला फिनकॉप जो की एक NVFC से, उसकी interest rate 16% से शुरू होते हुए 20% तक जाती है, 90-95% तक का वो financing कर सकते हैं, इन लोगों की जो terms condition है, वो time to time change होती रहती है, तो एक बार तब आप इस चीज को देखें, तो एक बार आप ग्राफर कर लें, उनकी official website पर क्या terms conditions है, अब बात करते हैं, जब भी आप tractor लेने जाते हैं, तो होता है कि तब आप dealer के पास जाते हैं, तो dealer के पास ही 4-5 finances मौझूद होते हैं, फिर आप dealer से पूछते होगी, साभ हम किस से लें, तो ये गलती कभी मत करिए, dealer से कभी मत पूछें, क्योंकि dealer का commission fix होता है, हर financier के उपर, हर bank उसको कुछ न कुछ commission देता है, तो हो सकता है कि वो आपको जो बताए, वो उसकी तरफ से bias हो, bias हो मतलब कि वो आपको उस financier का नाम बताए, जहां से उसको ज़्यादा commission मिलता हो, आप खुद अपनी R&D करके जाएं, वहाँ पर जब भी जाएं और पूरी तरह से study करके वो आप dealer के पास जाएं, क्योंकि वो किसी भी वहाँ पर लगवाँ हर banker बैठा रहता है, और वो आपको आराम से finance हो पाएगा, अब बात करते हैं, document required, application form, दो passport size photo, pen card, आधार card, land holding proof, खास्तरा खतोनी की copy आप लेके जाएं, तब भी आप dealer के पास purchase क जाएं, tactic quotation तो आपको dealer से मिली जाएगी, income proof अगर आपके पास हो तो बहुत अच्छा है, नहीं तो तहसीर या पर revenue officer से जरासा certificate issue होता है, जो कि महमूली है, वो जिस भी banker से आप लोग है, वो already arrange करवा देगा, अब बात करते हैं, अधर stamp duty charge लगता है, processing fees charge लगता है, file charges लगत जाएंगे, और NBFCs तो आपको हर चीज पर charge लगाएंगे, file charges लगादेंगे, processing fees charge लगादेंगे, check charges लगादेंगे, stamp duty तो हर जगे लगेगी, तो बहुत वाली चीज है कि कोशिश करिए है कि आप public sector bank से ही loan लें, चाहे किसी भी bank से लें, अब बात करता है pre-closure penalty, pre-closure penalty में भी वही criteria है, कि 0% से लेके 5% तक की penalty लगा दी जाती है, कई bank ऐसे होते हैं, जो कहते हैं कि salver अगर आपका loan चला, उसके बाद आप close करा सकते हैं, तो कम penalty लगेगी, इस तरीके से जब आप loan लें तो पहले देख लेंगी penalty, कब-कब लगनी है, foreclosure charge पर, और कितनी लगेगी, तो friends मुझे अपूर की उमीद है, आपको मेरा वीडियो पसंद आयोगा, please मेरा वीडियो आप अपने WhatsApp ग्रूप पे शेर करें, और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवागे रखें, banking related informations के लिए, thank you friends.